जब भी कोई मुश्री किल पड़े दुनिया इसी दर पर जुके दुनिया इसी दर पर जुके जब भी कोई मुश्र किल पड़े दुनिया इसी दर पर जुके जीनों पे बल खांकर इडर उठी सनाए जाले कुछ दिकला ओ धर्मा के सादम हुचार है अपना आलम जार है अपना आलम जार है अपना आलम ए नो जावाना आने अजा तुम हो किसी दिल की दुआ ताहश्र उठती ही रहे सीनों से मातं की सदा कायं रहे अपना आलम हुचार है अपना आलम हुचार है अपना आलम ये पर्चम आवास है ये पर्चम आवास है हुचार है अपना आवास है ये पर्चम आवास है ये पर्चम आवास है लुesar है अपना आवास है ये पर्चम आवास है ये पर्चम आवास है ये रहे सीनों ये लुख वासह किसी दिल की सदा नों किसी दिल की सदा लाहत दूट ब्रशीचत दुझा टुँआ आूदि को पाल। वीज़ें भाया गिसता लाया गाड़त दूट एसकाना वीमीन wilस्दोट देनियौ में जो मेजी जो मेजी जो मेजी कoral सुपपजी जो मेजी या मैं दी या मैं दी ईवाने दोवने से संभावाने हुए Ada ने दी फत्रों ने दी फत्रों से तुरuvo संभाया हुए या मह्दी या मह्दी या मह्दी या मह्दी या मह्दी या मह्दी हाद बेख्जचकादाद काले सरसए पहने तोंसे हाथ को काट दे एक अन देरा खिजि से निरता को शवा या मेधी, या मेधी, या मेधी नौसे, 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 नौसे जुन्वते ने चुप रैंके भी सयदने घितियान दुआवां सजादनों देने ए जुर्म सजावां सजादनों देने बे जुर्म सजावां सजाद नु देने बे जुर्म सजावां सजाद नु देने गुप रह के विसयद ने आए गुप रह के विसयद ने बितियाने दुआवां सजाद नु देने बे जुर्म सजावा सजाद नु देंदेने बे जुर्म सजावा सजाद नु देंदेने बे जुर्म सजावा सजाद नु देंदेने कर तरस शिवर जालम मेरी बेर सकीनाते इंजनों के नहीं कर दे फिर जुर्म यतीमाते कि में तेरी या उंग्लाचों कि में तेरी या उंग्लाचों इंगे वाले छुडावा सजाद नु देंदेने बे जुर्म सजावा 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 सजाज नुदेने तरसे शिमर जालिम मेरी बैन सकीनाते इत लोगे नहीं करते हैं जुर्म यतिमाते कि तेरी अंगलाचों बे जुर्म सजाज नुदेने बे जुर्म सजावा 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 सजाज नुदेने अरे मोडते रुखदाए सब जांदे या राया लो बीमारे पुछदाए बे जुर्म सजाज नुदेने बे जुर्म सजावा सजाज नुदेने तुक लाश सकी नादा हर मोडते रुखदाए सब जाने या रायानु जी मारे पुछदाए केड़ी जाते मुसल्मानों एंदी कबर बड़ावा सजाज नुदेने बे जुर्म सजावा सजाज नुदेने बीमारे है मुस्दत तो तीने तुर्या खुदाजाणे नहीं तो गे तुर्म देना तंगं की ताए जखमाने पेरा चुलहु जारी पेरा चुलहु जारी पत्री या रामा सजाज नुदेने पे जुर्म सजावा सजाज नुदेने पे जुर्म सजावा सजाज नुदेने पे जुर्म सजावा सजाज नुदेने पी मारे है मुदत तो किने तुर्या खुदाजाणे जई तो के तुर्ण देला तंग जीताए जखमाने पेरा चुलहु जारी पेरा चुलहु जारी पथरी ली अरावा सजाज नुदेने पे जुर्म सजावा सजाज नुदेने पे जुर्म सजावा सजाज नुदेने बे जुर्म सजामा सचा जुने दे बे जुर्म सजामा सचा रहवार रो रहा था जैना भी रो रही थी रहवार रो रहा था जैना भी रो रही थी रहवार रो रहा था जैना भी रो रहा था जैना भी रो रही थी रहवार रो रहा था जैना भी रो रहा था जैना भी रो रही थी कुखा गई दरबार दी पेशी जैनब दी साड़े खोलया राम मुका गई ओ विच्छ सफरा दे नौल जैनब दे जे गुद्धी असाब दी हों दी ओ भी रूल मर्दी विच्छ शाम देरा दे तायां दे गाल रोवन दे पांदी जैनब दो रहा था जैनब दो रही थे जैनब दो रहा थे जैनब रो रहा था, जैनब रो रही थी, मेरा भाई कहां उतारा, मेरा भाई कहां उतारा, बीबी ये पूछती थी, रहा बार रो रहा था, जैनब रो रही थी, रहा बार रो रहा था, करहा आट शाया जान कि लोरी कि अफार जोना शादा जान में दूरा का शार समार जोना की बैलीक я क determ giveaway लाव विरो नहीं आई है लाव विरो राका मेरन भी रो नहीं ती मेरा भाई का उतारा, मेरा भाई का उतारा, भी बी एक उर्च दी ती, रहा रो रहा का, बैना भी रो रही थी, रहा रो रहा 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 थी, जैनाब भी रो रही थी जैनाब भी रो रही थी जैनाब भी रो रही थी चाहवार रो रहा था जैना भी रो रही थी भाई कहां उतारा बेरा भाई कहां उतारा अब भी ये पुछती ती ताहबार रो रहा जा जैना भी रो रही थी अब भी रो रहा जा जैना भी रो रही थी अब भी रो रहा जैना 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 भी रहा ज प्रवार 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 प्रवा क्यों ना क्यों ना सितारे तूटे आस्मा क्यों ना पर्टा क्यों ना सितारे तूटे संग कुपियों के जबाया भरे दर्बार था वो बेडियां पेहने हुए आबिदे बीवार था वो सर उठाए हुए दर्बार में जन्जीरों के साथ सर उठाए हुए दर्बार में जन्जीरों के साथ सब की बन के खड़ा आहनी दीवार था वो बेडियां पेहने हुए आबिदे बीमार था वो दीन रब खावर आजाद रहे दुनिया में दीन रब खावर आजाद रहे दुनिया में इसलिए तौक सलासिल में गिरिफदार था वो देरियां पेहने हुए आबिदे बीमार था वो मेरे दाद थे कर देन अब को सरे दार था वो दूरूद रहे दूरूद रहे दूरूद रहें असालाम एलेकम असालाम एलेकम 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 सालाम I am here to greet you today on this most solemn of days the mayor extends his condolences and wishes he could be here with you today unfortunately he's not able to be here so he sent me, my name is David Donnelly I'm a former councilman here in Jersey City and I'm one of his senior reads we pray for you today and we pray with you today that as a community we can all move forward and pray and worship together that we can all worship Allah as we see fit as good Muslims as good Americans and we welcome you here today and we will protect your freedom of religion as always here so on this day of Ashura we thank you for being a part of our community thank you so much my brothers and sisters my fellow humans everywhere we came here today because we have a message we want to convey to you all our human brothers everywhere whatever your color whatever your religion whatever your belief whatever your ethnic origin we came here and we have a message for all of you 1400 years ago a good man a noble man a monk a priest a noble person a climax in his nobility and his manners and his behavior lived on the face of this planet his name was Al-Hussein ibn Ali all people lived during the time of Al-Imam Al-Hussein they testified to the nobility generosity of that man a man of behavior a man of manner a man of ethics a man who was kind to everybody especially to the orphans a man who was at the help of any person who need him regardless of his religion the only thing this man has committed that he refuse a tyrant to take over on the nation of Islam and he didn't challenge him with any armed forces he just say no he just say no but he has been deprived to say no and stay savvy at home so has he has been ordered to either we give allegiance and participate in the process or to be killed and executed on the spot when the Imam Hussain refused and he abandoned the Medina trying to escape with his life with his family with his household the authority the new tyrant regime refused to allow him to do that and keep purchasing him from city to city and from town to town with only one purpose to execute and finish him up finally they trapped him at the plain of Karbala in Iraq they trapped him with his family in a totally civilian caravan full of women children elderly sick people no fighters no army a civilian caravan of about 100 person they intercept him and they surround him with an army formed of 30,000 fighters can you imagine that 30,000 fighters or fully or hour and now the Imam stand alone when that happened in the whole of the history of the human being tell me what whoever suffered that type of death which Imam Hussain has suffered tell me who of the victims and the Alhamdulillah Rabbil Alameen الصلاة والسلام على سيد الانبیاء والمسلین وَأَهْلِ بَيْتِهِ التَّيِّبِينَ أَمَّا بَعْدُ فَقَدْ قَالَ النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَهِ وَآلَهِ وَسَلَّمَ مَن بَكَا عَلَى الْحُسَيْنِ اَوْ أَبْكَ اَوْ تَبَا كَ वजबत लहुल जन्ना अज़ादारान सेद शुहादा असीरान कर्बला की याद में 1435 हिज्री का जलू से अज़ादारी जर्सी सिटी न्यू जर्सी के एक्सचेंज प्लेस से शुरू होकर सिटी हाल पर इखताम पजीर हुआ है ये जलूस यजीद के जराइम के खिलाफ मुसलसल इहतिजाज का हिस्सा है ये जलूस हक बातिल के मारके में हक्की हिमायत का जलूस है ये जलूस मजलूम की हिमायत का जलूस है ये जलूस जालिम के खिलाफ जन्ग खतर है ये जलूस इंतकाम खून हुसैन लेने के खाहिश मंद अजादारों का जलूस है ये जलूस उन बीबीओं की याद में है जिनोंने वसाइल के बगएर कुफो शाम को फता किया ये जलूस उस बीबी जाइनब की तासी में है जिसने कर्बला को महफूस किया आज पाकिस्तान में इन जलूसों पर रावल पिंडी में तामंदी लग चुकी है और उसकी वज़ा वो यजीदी अनासिर है जो आज शूर के दिन यजीद की नजसरू को अपने ताइं खुश करने के लिए यजीद अलेहिससलाम कहकर मस्जदों से आवादे बलंग करते हैं जिन मस्जदों को खुण हुसाइन में जिनना रखा उन यजीदीओं ने अपनी ही मसाजिद को खुद आग लगाकर शियान आली और आसादारान हुसाइन को बदनाम करने की कोशश की है मैं यहाँ पर अमेरिका की मिट्र पुलिटन एरिया की तमाम शियान अन्यूमनों और मुहिपान एहल बह्त एहल सुन्नत की तरफ से इस बात का बर्वला एलान कर रहा हूं कि कोई शिया मस्जद को जलाने का तसवर नहीं कर सकता हमारे एमामों ने अबादतगाहों के एहतराम का हुक्म दिया है हमारे इमामों ने गैर मुस्लिमों की अबादतगाहों को मेहफूज करने का हुक्म दिया है हमारी कर्बला में जहां मुसल्मान का खून बहा है वहां वह पे कल्बी का भी खून बहा है जो कन्वर्टिन है मगर चन्द लम्हे पहले क्रिस्चन था शौदा कर्बला में सिर्फ एक खातूर शामिल है और वही हज़रत इसा की कौम से तालुक रखने वादी है हम हर किसम की देशतकरदी की मजब्मत करते हैं शिया आने अली को अपनी सफों में इतिहाद बरकरार रखना होगा इसलिए के रावल पिंडी में घुन्दों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि शिया ये शहर छोड़ दे और नवास शरीफ की हकूमत के घुन्दे पहले ये कह चुके है कि शियों को ये मुल्क छोड़ देना चाहिए मैं यहाँ पर बरमला ऐलान कर रहा हूँ अन घुन्दों को ये मुल्क छोड़ देना चाहिए जो यजीद को अलेहिस स्वाम कहते है ये मुल्क हुसाइन अब्लियारी की वज़ा से हासल हुआ था और हुसाइन अब्लियारी के तथक्रे से ही बागी रहेगा नारे एड्री जल्यारी के टूओं एड्रवी पशाइन आरे एड्री थक्रेश्था थक्रे पाकिस्तान में तश्कीम पाकिस्तान में हमारे बुजूर्गों का खूर लगा है हमारी काम की दालत लगी है शिया और सुनी दोनों ने मिलकर पाकिस्तान बचाया था और हम दोनों मिलकर पाकिस्तान बनाया था मिलकर पाकिस्तान को बचाएंगे भी मिलकर हमने तीसरी कौम के खिलाफ एतिजाज करना है जिसका शजरा नसब तेरा सो चुहतर साल के बाद भी मालूम नहीं है हम शजरे वाले लोग हैं, हम डेक्राउन वाले लोग हैं हम इस मिल्क पाकिस्तान में इज़त से जिएगे डूब के बढ़ जाना चाहिए, उन खुमराणों को के यहां पर माचिस्टर के सिटी हाल में, मजलस हुसाइन होती है मातं हुसाइन होता है, जर्सी के सिटी हाल में, मेर की तरफ से मजलस औ मातं का इकिवान होता है और खुट को करे बागो, रसुल के कहने बाले, नमासे रसुल के मातं पे पाफंदी लगाते। चाहτα किया सबना, कियासुल का मुझल किया सुनी, लभन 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 किया सुनी मेसिज मालूम हो जाना चाहिए कि इंशालला शिया सुनी अखिलाफ की साज़िश पाकिस्तान में या दुनिया भर में कभी कामियाब नहीं होगे हम इंशालला तीसरी कौम के खिलाफ खड़े होंगे और मैं आज के शुराका से बुलारिश करता हूँ अगले साल जब हसी नाने कर्वला के जुरूस में आए तो कमसकं एक एने सुन्त के भाई बेहन को अबने साथ लेका राए अब इस जंग में हमने मुतहिद होना होगा हमने मुतफिक होना होगा और इंशालला ये जंग हम ऐसे ही जीतेंगे जैसे नाना में भी जीती थी नासे में भी जीती थी दुनिया में कोई जुनूस निकलते है एक नाना का जुनूस है जो रभी लोवल में निकलता है एक नासे का जुनूस है जो मुहर्रम में निकलता है यही तुम दुनिया को बताते हैं, के जुमूस जीतने वाले निकालते हैं, हाले वाले नहीं निकालते हैं, ना ना भी जिता था, ना भी जीता था हुषानियां! निकालते हैं, कसी दिए, कसी दिए, नभी जानिया हुसे जबेग या था, निकालते हैं हukومت पाकिस्तान की सर्द मोहरी को रावल बिन्डी में उनके नाकिस इंतिजामात को ये इज्तिमाः कंडम कर चुका है और हम कंडम करते रहेंगे और हुबर्लिन पाकिस्तान को मैं वार्म करना चाहता हूँ कि ये मैं सम्झे जे मीडिया का दोर है ये मीडिया है ये मीडिया ये बता रहा है कि एक यजीदी मौली अज़दाराने हुसाइन के खिलाफ आशूर के दिन लाब स्पिकर से एलान कर रहा है किया हम हुसाइन का जलूस होके ट्विटर पर ये चीज़ मौजूद है उस वक्त इंतजामिया कहा सोई हुई थी उस वक्त इंतजामिया के लोगों ने इंतजाम क्यों नहीं किया अज़दारी के जुरूसों की हिफासत क्यों नहीं किया याद रखिए हमारी तारीख में अगर इमाम हसल अले सलम की सूल की बैक गराउंड मौजूद है तो मुख़ार के इंतिकाम के ने तारीख माजूर है में इंतिजामिया के शुकर गुदार हूँ आप तमाम खवातिन औ हज़रात का शिया और सुनी मुसल्मान भाई बेहनों का शुकर गुदार हूँ आज आपने असीरान कर्बला की याद में इतनी कसीर तादाद में सर्दी के मौसम में शिर्कत की है हुसाइन इबन अली का पुरसा हुसाइन इबन अली की बेहनों का पुरसा रसूल को दिया है रसूल इसलाम अलियो बतूल और तमाम आएम्म आप सब पे राजी और खुशाल हो बस मैं ज्यादा जहमत नहीं दूँँगा सिर्फ यही अर्स करूँगा कि यह जलूस जैनब का जलूस है यह जलूस अम्म कुसूम का जलूस है यह जलूस फातिमा कुबरा का जलूस है यह जलूस फिजाओ लबाबाओ लेलाओ रबाब का जलूस है यह उन बीबीों की याद में जलूस है जिन को अपने प्यारों पर शाम रजा कादमी साब से गुजारिश करूगा शाम भाई क्या वक्त है गुरीबी का गरे पांचाक है बालों में खाक कि कर्भो बला तलाश करते हैं रस्ता नजर नहीं आता ये हाल देख के हसते हैं रहन जफा पहन की कांदों पर कुल काइनात लाते हैं कदम कदम पाए आवास देते जाते हैं हम लेला समल जैनब को ला रहा हूँ मेला शय अकबर हम लेला समल जैनब को ला रहा हूँ मेला शय अकबर आम मेल आसमल जेनब को बोले हुँगे हुसिन ये रोकर आम मेल आसमल जेनब को ला रहा हूँ, मेला शाय अकबर आम मेल आसमल जेनब को नो जवालाश है जही पी है, मेरी नजरों से देख मन्जर वारिसों की राद तड़कर पसल हुई, राहे वपा की एक मोहम और सल हुई भरकर नजर में हाद से कर बला बड़ा, अब ताजा मन्जिलों की तरफ काफला बड़ा अब ताजा मन्जिलों की तरफ काफला बड़ा, और निकला जो दिन तो सुए, हरम एले शर चले ताजा सितंपे बान के जालिम कमर चले, कुछ लोग रस्यों के सिरे धाम कर चले और बेकर तड़प रहे थे, जिधर सब उधर चले बेकर तड़प रहे थे, जिधर सब उधर चले बलवे में सब बरैना एं इतरत रसूल की और जैनाब दोहाई देती है, रोह बतूल की जैनाब दोहाई देती है, रोह बतूल के गुजरे उधर से हो के जो ये सुखता जिगर कुछला पड़ा था लाशाए शे जिस मुकाम पर जैनाब जमी पे गिर पड़ी एक चीख मार कर तड़पा उधर जमी पे तने शाह बेरोबर तड़पा इदर जमी पे तने शाह बेरोबर खे में जला दिये गए हम बेरिदा हुए जब दर में बादेशाओं में जाह मार कॉत बेरो झाह बेरोबर बैतत्येमीन अमा बाद फघकाल रसूल्लाह इनना लिलह भुसेने हरारतं फिल गलूब ला तब्रदू अब्रदू पुर्सादाराने स्यदु शुहदा अज़ादाराने शुहदाए कर्बला आज जर्सी सिटी नियू जर्सी से असीराने कर्बला की याद में ये सालाना जुलूस मात्मी जुलूस बरामद होने जा रहा है 1435 हिज्री का असीराने कर्बला का जुलूस गम और अंतोह के साथ दुख और कर्ब के साथ रंजो अलम के साथ असीराने कर्बला की याद में एक्सचेंज प्लेस जर्सी सिटी से अज़ादाराने हुसैन मातमदारान नुहा खानान मजलूम कर्बला के चाने वालों के इज्टिमा की सूरत में परामद हुआ चाता है आज से 1364 साल पहले एराग के शहर कर्बला में शहीद आजम इमाम हुसैन अलहिस्सलाम और उनके बावफा एल बैत और अस्हाब और अनसार अपनी जान के नज़राने की अपने माल की खुर्बानी और इसार की जो मिसाल पेश की वो ना माजी में मिलती है ना हाल में मुम्किन है ना उसका इमकान इस्तिक्बाल में कर्बला एक ही हुई और उसी कर्बला ने घदीर में मुकमल होने वाले इसलाम को कियामत तक के लिए महفوظ कर लिए कर्बला वो नहर है जिसने इसलाम के शजर और इसलाम के बाग की बागवानी की है कर्बला वो इंस्टिट्यूट है जिसमें सुल्म हार गया और सबर जीत गया कर्बला वो तहरीक है जिसमें रुक्स तरूद वाले हार गये तहच्च्च्च्च अ दूरूद वाले जीत है कर्बला वो जह्दे मुसलसल है जिसमें ह court का अलंग की बलंद हो गया और पातिल हमेशा के लिए सरनिगू ऊर्वाए कर्बला ने वक्त के जालिमों और जाबिरों के खिलाफ महदूद वसाइल से इलाए कलिमे हक का दर्स दिया दुनिया की जितनी आजादी की तहरीके सन एक सज़ हिज्री से लेकर आज तक चली उनके पीछे ठीम कर बला की थी सच कहा था रसूल ने इनना लिलहुसाइन हरारतन फिल्कुलूब मेरे हुसाइन के लिए लोगों के दिलों में एक हरारत है एक हीट है ला तबरदो अबदा जो कभी भी थंडी नहीं हो सके आप देखें लैदर बदलते रहे हकूमते बदलती रहे इक्तिदार तब्दील होते रहे मौाशरे बदलते रहे रस्म और रवाज चेंज होते रहे बगर जो चेंज नहीं हुआ वो जिक्रे हुसाइल हरारत जिक्रे हुसाइल शिदत से बरकरार रही कोई भी कहानी कोई ट्रेजरी कोई वाकिया कोई सालिहा चंद सालों के बाद भूल जाता है शहीद करबरा का गम भूला ही नहीं बलके हर साल ताज़ा दम हो जाता है उसकी एक वज़ा दुख्यारी माँ की दूआ है दूसरी वज़ा असीरान करबला का वो किरदार है कि हम यज़ीद के घर में भी मजलिस हुसाइब करें हम यज़ीद के जिन्दान में भी मातब हुसाइब करें अला ताला इस मजलिस जुलूस के बानियान को जजाए खेर दे और उनके मरहुमीन की बगफरत हो खासतों मेड़ा का लिर्जवी साहब के वालिद मरहुम को अल्ला जनतुल फिर्दौस में जगाहता अफरवाए तबील जहमत नहीं देनी चंद जमले अर्ज करने हैं और उ ये मजलिस हसरते स्यदा जैनबु स्यद जैनुल आबिदी ये मातम हसरते असीरान कर्बला पीबी जैनब ने उस वक्त भी मातम किया जब हाथ पसे कर दें थे पुष्टे नाका पर मेहमल पर पेशानी मारती थी और कहती थी हाई हुसे हाई गरीब और अजीजों एक मातम सैदानियु उस वक्त किया जब अली अकबर निकलने ज़िए जिन्दा एक ही जवान है जिस में मातम हुआ है और वो हम शकले पेखंबर और बीबियों ने जब अकबर की लाश आई तो पत्थरों से मातम आज मैं इस मजलस का आगास शबीह पेखंबर के जिकर से करना चाहता है और अन्जाम असीरान कर्बला के तस्किर पेखंबर अजीजों मुख्तार ने जब अबुल खनुक को पकड़ा जो यजीदी फौज का रावी था अबुल खनुक से कहा कि अबुल खनुक मुझे इल्म है कि तु गतल हुसैन में डिरेक्ट इन्वाल्व नहीं था तो ऐसे कर मुझे तु कर्बला सुना दे मैं तुझे आजार करना अबुल खनुक कहने लगा मुख्तार न तु कर्बला सुन सकेगा न मैं कर्बला परसे तु ऐसे कर मुझे सवाल कर एक सवाल यहां बताओंगा जवाब दूसरा सवाल एंड और जवाब पहला सवाल यह है अबुल खनूख ये बता कर्बला के जवानों में से मेरे मौला हुसाइन को सबसे ज्यादा प्यारा काउंट अबुल खनूख ने कहा अबास और अली अक्बर मुख्तार ने कहा इन दो में से ज्यादा प्यारा काउंट कहा अली अक्बर मुटार ने का कोई दली, का दलील ये है कि जब भी तेरा मौला किसी जवान को भेचता तो खैमे पे खड़ा, खैमे के बाहर खड़ा दूआ करता रहे वगर मैंने देखा था, जैसे तेरे मौला ने अपने कडियल जवान को भेचा जैसे जैसे अकबर का घोड़ा दौड़ा वैसे वैसे बुड़ा बाđ कमर पे हाथ रखे हुए दाऊआ और कहता जाता था, महलन महला या अकबरा या अलिया अकबर जरा रुके जब अकबर रुके तो हुसайन अबनी अली कहते अकब जब तक मैं तुम्हें नजर आता रहूं अपने घोड़े का रुख रखना मैदान की तरफ अपने चेहरे का रुख रखना मेरी तरफ ताकि मैं बार बार तुझे देखता रहूं जब घोड़ा अकबर का रेत के तीले तीलों में गाइब हुआ तो हुसान इबन अली दोड़ माशालला जमाने तालिविल्वी में हमारे उस्ताद मना करते थे कि अकबर की शहादत कोई भी हुसैन की जरी पे न पढ़े माशालला आप रोने के लिए आए मेरी बेहने बेचे लिए चन्द मुसीबते हैं जो चन्द जगों पे पढ़नी मना अकबर की शहादत हुसैन के रोजे पर सकीना की प्यास घाजी के रोजे जैनब की असीरी अली के रोजे पर परदाश स्दाब पस तबीर जहमत नहीं दी नहीं चल्दी दो जमले और सुने हुसैन अबने अली का ये बेटा जब मैदान में गया तो अली अकबर ने वो किसी और ने नहीं पड़ा सिर्फ अकबर ने पड़ा हल मिन मुबारिस हल मिन शजाब हल मिन बत्तान है कोई सूर्मा है कोई बहादर है कोई नामवर जो मेरे सामने आकर लड़े बड़ा अरसा मैंने सोचा ये रजस कासिम ने नपड़ा और मुहम्मद ने नपड़ा गाजी और गाजी के भाईयों ने नपड़ा सिर्फ अकबर ने ये रजस क्यों पड़ा क्यों सूर्माओं को पुकार रहे थे क्यों जंग जुओं को बुला रहे थे अकबर सोच रहे थे कि सारे सूर्माओं को नामवरों को मैं मार दो ताकि थोड़ी देर के बाद जब मेरा ठका हुआ बाबा निकले तो मेरे बाबा को तक्रीफ है हर जवाने गोडे से गिरते वक्त मौला को मदद के लिए पुकारा ना अबास ने पुकारा ना अकबर ने पुकारा अबास ने इसलिए नहीं पुकारा था कि जिसकी कमर तूट गई तो मदद क्या करें अकबर ने इसलिए नहीं पुकारा कि जब भी कोई पुकारता था तो मैं बाबा के साथ जाता था अब गरीब का कौन रह गया जो मेरी लाश पे ले आएगा हर शहीद ने सीधा सलाम किया अकबर ने उल्टा सलाम किया अलाइकम इन्निस सलाम या अबता आयतुला बशीर उसन नजफी से मैंने किबला से पूछा था उसकी वज़ा क्या किबला पहले तो देर तक रोते रहे कर्मला का रुख करके फिर कहते हैं शरीयत मुहम्मद का खारूर ये है सीधा सलाम करो तो अगले पे जवाब वाजिब अगर उल्टा सलाम कर दो तो अगले पे जवाब साकित है अकबर ये सोच के उल्टा सलाम कर गए नमालू मेरा गरीब बाबा अब जवाब की हमत भी रख सकता है जवाब दे सके या ने दे सके हर लाश पे शेर की तरह जाने वाला मेरा मौला अकबर की लाश पे ऐसे गया जैसे दो साल का बच्चा चलता है गिर जाता है चलता है गिर जाता है लाश उताई आखरी जुम्ला बस यहीं से मातम सुरू हो जाए अल्ला आपकी इस खिदमत को खुबूल करें एक के एक जुम्ला है मुझे कहने नहीं पड़ेगा कि आप मातम जुम्ला जुम्ला इसा पढ़वाओ मैं बच्चा था मोहाजरीन के इमाम बारगा अपनी मां के साथ भक्कर में गया था आयतुल्ला अल्लामा हुसैन बख्चारा मरहूम ने वो मज्रिस पढ़ी थी उसमें उन्हें एक जुम्ला पढ़ा सारी राग मेरी मां ये कहती थी हाई अकबर और हमारा घर था मोहाजरीन साधात के माले में मुझे नहीं आप कोई साधानी उस राग सोही हो या किसी ने चछच में जाके हाई अकबर न किया सारी राग वो जुम्ला सुन ले और हम शुरू करते हैं चुरू जुम्ला ये था जो किबला ने पढ़ा था कि हुसाइन जब लाश ले आए न तो अपनी बहन से का बहन जैनब जरा अपनी भावी को इतला दे दे जनाब जैनब ने अमाफिजा से कहा अमाफिजा मेरे अंदर हिम्मत नहीं रही कि मैं इतला दूँ लेला को कि बेटा मर गया तू जा तू जा इतला जब जनाब फिजा आई तो अजब मनजर देखती है कि जनाब लेला कनाते खेमा पे यूँ हाथ बार रही मैंने कहा क्या हुआ भी भी कह दी अमाफिजा जब से मेरा अकबर गिरा मेरी आखों का नूर खत्बोगे मुझे कुछ नजर नहीं आरा अमाफिजा पकर के सहारा देखे फिजा ले आई जब जनाब लेला आई पर यहा तक तो मजलिस थी सब के लिए अब मैं जलिस है खवादीन के लिए यह जुम्ला जो किबला ने पढ़ा थे जो खवादीन जहां मुझूद हो उन के लिए मैं अरस कर रहा हूँ माओं बेहनों बेलियों के लिए एक जुम्ला और इल्कमास से दुआ जनाब लेला आई देखा के फवारा खून का जारी था अकबर के सीनस अल्ला आपके जवानों के जवानिया सलावत लुम्ला अल्ला मन्जूरीन को शिवादी खासिम और महदी को भी अल्ला इस तज़्किरा अकबर से शिवादी बस ख़त्व हो गई मैंजिस बीबी लेला ने चलू भरा अकबर की चाती के खूँ और अपने सर में मिलाए हुसार अपने अल्ली ने कंदे पे हाथ रखा क्या कर रही हो अकबर की मा कहती है मौला मैंने मन्नत मानी थी जब मेरा अकबर सेरे पहनेगा मैं अपने सर के सुफएद बालों रंगे हिना करूँ मुझे नहीं मालूँ था बेटे की चाती के खूँ से मा के सुफएद बाल से लोगो सर के चादर भी नहीं नदर ने जुखा लो लोगो आओ माता करो बीपी दौा लोगो आओ माता करो बीपी की च दौा लोगो आओ माता करो बीपी की च दौा लोगो आओ माता करो बीपी जोगें, जोगें, जटन के खूँ अगा पर देदिन लिएस कहा नियक्ता किसें अगवान कुछू जीए भी, जीए भी, जिए भी, जीए जीए, जीए जीए जाए जाए, जाए-जाए-जाए. जाहे अपनाल, जाहे अपनाल, जाहे अपनाल, जब तक है दोरे आजमाँ, जाहे अपनाल, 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 ज